स्वागत है दोस्तों आप कमारी इस वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में हम एंड कटर के ब्लेड की तार लगाएंगे दोस्तों यह जो मारा ब्लेड आता है इसके दोरा हम डायमंड ब्लेड की तार लगा सकते हों चाहे वो मसीन वाला ब्लेड हो चाहे वो एंड कटर क बलेड हो दोस्तों यह जो हमारा बलेड है वो आप जानते हो एंड कटर में डेड़ सो से लेकर डाइसो के रेट में मिलता है दोस्तों कुछ देर यूज करने के बाद में अगर जैसे फ्लैश डोर बगेरा के कटिंग करते हैं तो उसमें कील बगेराने से हमारा बलेड है जो बहुत जल्दी खतम हो जाता है तो दोस्तों यह हमारे जो मसीन वाले बलेड है यह आपको पता है 500-600 के रेट में मिलते हैं यह भी बहुत जल्दी खतम हो जाते हैं तो दोस्तों हम इस तरह से बहुत रुपए रुपए की बरबादी करते हैं दोस्तों हम इसको दार लगा क बिल्कुल पहले जैसा इसको बना सकते हैं दोस्तो इसके लिए हमारी ये जो ब्लेड आती है दोस्तो ये हमारी मार्किट में 110 ये 120 रुपई में बहुत यसानी से मिल जाती है दोस्तो इस ब्लेड का नाम होता है ग्लास कटिंग जो अपना प्लास्टिक की तरह जो हमारा ग्ला साथा थैं उस की कटिंग वे इसी ब्लेड द्वरह की जाती है तो दोस्टो कि है वेडियो स्टार्ट करते हैं यह थैं दोस्तों इस ब्लेड की दार लगा सकते हैं दोस्तों जो इसी तरीकार वह इस परकार से अपने grinder को एक जगा अच्छी तरिके से fix करने के बाद एक हम यहाँ पर ठल लगा लेंगे और इस परकार से बेक साइड होती है जो अपने blade की वहां तार जो लगाते हैं वो सबसे बेस्ट तरिका है दोस्तो दूसरा तरिक है जो आप इसको यहां साइड से इस परकार से लगा सकते हैं दोस्तो जो यह हमारे विट हैं उसको एक दानता है जो राइट साइड में और एक दानता है जो लेट साइड में टेप पर रखना होता है दोस्तो तो दोस्तो उसका जो देशी जुगाड़ा है वो हम अगली वीडियो में पारा टूब में लेकर आएंगे चलो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं करता है झाल झाल आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी कितने अच्छी दार लग चुकी है तो दोस्तों अब आप इसको हैंड कटर में लगा कर लकडी को काटकर देखेंगे दोस्तों ये पहले ये बिलेड बिलकुल भी लकडी कटिंग नहीं कर रहा था और थुमाम आप दोस्तों अब इसकी दार लग चुकी ऐ अब हम इसको हैंड कटर में लगाकर कटिंग करके देखेंगे दोस्तों अब आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से कटिंग हो रही है